हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं होली का त्यौहार आने वाला है, उसी को लेकर बहुत सारी जो पंडितों के अनुसार कि होलिका का दहन किस वक्त करना उचित रहेगा, साथ ही होलिका की किस प्रकार पूजा की जाती है, उसकी सारी विस्तार से जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो अंत तक बिना काटे पूरा देखना। इस वीडियो में हम आपको होलिका दहन किस वक्त करना उचित रहेगा पंडित नियम के अनुसार, उसका सही टाइम और समय आपको बताएंगे। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, मथुरा और वृंदावन में होली का जश्न शुरू हो चुका है। लोग होली खेल रहे हैं और बृजभूमि से लठमार होली की तस्वीरें भी आ रही है। होलिका दहन को अभी तीन दिन बाकी है। होलिका दहन को होलिका दीपक या छोटी होली के रूप में भी जाना जाता है। होलिका दहन के अनुष्ठान बुराई पर अच्छाई का जीत का जश्न मनाते हैं। लोग धूप के बाद अलाव जलाते हैं, जिसका बहुत महत्व होता है। होलिका दहन के लिए एक विशेष समय या मुहूर्त होता है। लोग मंत्रों का उच्चारण करते हुए होलिका दहन के आसपास पारंपरिक लोकगीत गाते हैं। इस साल कोविड उन्नीस महामारी के बीच कई स्थानों पर सार्वजनिक होली समारोह की अनुमति नहीं है, लेकिन घर पर परिवार के साथ आनंद लेते हुए कोई हमें नहीं रोक सकता। यहाँ आपके लिए होलिका दहन तिथि, साथ ही मुहूर्त और अन्य सभी जानकारी हम आपको अब बताते हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले तो होलिका दहन कब होगा? 28 मार्च रविवार को होलिका दहन मनाया जाएगा। दूसरी बात, होलिका दहन मुहूर्त या शुभ मुहूर्त अब आपको बताते हैं। होलिका दहन का शुभ मुहूर्त है भाइयों शाम छह बजकर सैंतीस मिनट से लेकर आठ बजकर छप्पन मिनट तक। इस बीच आपको होलिका दहन करना होगा। प्रदोष काल के दौरान अलाव जलाना चाहिए, जो सूर्यास्त के बाद शुरू होता है। तो दोस्तों शाम के छह बजकर सैंतीस मिनट से लेकर आठ बजकर छप्पन मिनट तक होलिका दहन का शुभ मुहूर्त है। दोस्तों होलिका दहन क्यों किया जाता है वो भी जान लो। इस दिन होलिका दहन जो करते हैं वो बुराई पर अच्छाई की जीत का एक प्रतीक होता है, इसलिए होलिका दहन हम करते हैं। अब दोस्तों जो होलिका की पूजा की जाती है वो किस प्रकार की जाती है वो भी जान लो। जो आप जो लेडीज होती है व्रत करती है और उसके बाद में शाम को होलिका दहन से पहले उनकी पूजा करती है, तो उस पूजा की थाली में आपके पास क्या क्या होना चाहिए। सबसे पहले तो आपके पास एक कटोरी होनी चाहिए, उसमें पानी होना चाहिए, रोली, अखंडित चावल के दाने या अक्षत, सिंदूर, फूल, कच्चे सूत के धागे, हल्दी के टुकड़े, अखंड मूंग की दाल, बतासा, चीनी या गुड़, केंदी, नारियल और गुलाल की आवश्यकता आपकी थाली में पड़ती है। ये थाली में आप सभी चीजें रख के ले जाएं, उसी के बाद होलिका की पूजन करें। दूसरी बात, जिस स्थान पर होलिका रखी जाती है उसे अच्छी तरह से साफ किया जाता है। एक लंबी लकड़ी की छड़ को केंद्र में बीच में रखा जाता है और उसके चारों तरफ मंडूक लियो और जो हमारे ईंधन होता है उसको हम लगा देते हैं।
उसी से हमारी होलिका बन जाती है और शाम को उसका दहन किया जाता है, जिसको हम बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक मानते हैं। इस प्रकार होलिका दहन किया जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको होलिका दहन से लेकर उसकी पूजा किस प्रकार की जाती है, साथ ही उसका शुभ मुहूर्त, ये सारी चीजें हमने आपको बता दी है। अगर आपका कोई प्रश्न हो तो आप नीचे कमेंट कर देना, हम आपको नई वीडियो के जरिए आपके सारे सवालों को जवाब दे देंगे। साथ ही आपसे निवेदन है, वीडियो को शेयर कर दें फेसबुक, व्हाट्सएप सभी जगह, ताकि ये वीडियो सभी लोगों तक पहुंच जाए। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।